अस्सलाम वालेकुम आज मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ दही फुल्की बनाने की रेसिपी। अक्सर आपने दही फुल्कियाँ तो घर पर बनाई होंगी, लेकिन आज मैं आप लोगों के लिए एकदम नई रेसिपी लेकर आई हूँ। आज हम बनाएंगे हरे मसाले की दही फुल्की, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं और ये बनाने में बहुत आसान होती हैं। अगर आपकी दही फुल्कियाँ हार्ड बनती हैं, अंदर से सॉफ्ट नहीं होती, उसमें गुठली पड़ जाती है या कोई भी दिक्कत आती है, तो आप इस रेसिपी को स्टेप वाइज फॉलो कीजिएगा। मैंने रेसिपी में सारी टिप्स शेयर करी हैं, इसे बनाकर देखिए, सभी को बेहद पसंद आएगी और बहुत मज़े की लगती है। तो चलिए फिर इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। दही फुल्की बनाने के लिए सबसे पहले हम एक हरी चटनी बनाकर तैयार कर लेंगे। उसके लिए मैंने एक गड्डी हरा धनिया लिया है, आधा पुदीना लिया है, दस कलियां लहसुन की हैं, साथ में चार हरे मिर्च हैं, इसे हम तोड़कर डाल देंगे और इसके साथ ही इसमें हम नमक डाल देंगे। आधा चम्मच डाला है मैंने। सभी चीज़ों को पहले बिना पानी डाले ग्राइंड करेंगे, उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसकी चटनी बना लेंगे। तो लीजिए, हमारी हरी चटनी बनकर तैयार है। इसे हम आगे दही में मिक्स करेंगे। अब यहाँ पर मैंने एक कप बेसन लिया है और इसके साथ आधा कप पानी लिया है। पानी आपने एक साथ सारा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा कर कर डालिएगा, मिक्स कीजिएगा इसे। मैं यहाँ पर विस्क का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो स्पून से भी मिक्स कर सकते हैं, हाथ से भी मिक्स कर सकते हैं। बस आपने पहले इसमें जो भी लम्स वगैरह हैं वो ख़त्म कर देने हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डाल रही हूँ, मिक्स कर रही हूँ ताकि इसमें जो भी लम्स वगैरह हैं वो ख़त्म हो जाए। बस आपने इसका पहले एक थिक बैटर बनाकर तैयार कर लेना है और इसे हमने रेस्ट पर छोड़ देना है। पहली टिप आपकी यही है कि आपने बेसन को फुलाना है। आपने बेसन को पाँच दस मिनट के लिए ऐसे ही रेस्ट पर छोड़ देना है ताकि ये फूल जाए, जिससे कि आपकी दही फुल्कियाँ और ज़्यादा परफेक्ट बनेंगी। आप देखेंगे डिफरेंस अगर आप बेसन को फुलाकर यूज़ करते हैं तो। तो ये देखिए, जैसे केक का बैटर होता है उस तरीके की कंसिस्टेंसी रखी है मैंने और आप देख सकते हैं पानी जो है एक टेबल स्पून के करीब बचा है, पूरा आधा कप यूज़ नहीं किया है, इसलिए आप थोड़ा थोड़ा कर कर ही डालिएगा। तो बेसन मैंने रेस्ट पर रख दिया है। यहाँ पर मैंने दही लिया है, पाव भर दही है, 250 ग्राम्स। इसको पहले फेंट लेंगे और उसके बाद इसको हम पतला करेंगे। तो मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ, आप चाहें तो इसमें दूध भी ऐड कर सकते हैं और आप चाहें तो इसमें पानी और दूध दोनों मिक्स कर कर डाल सकते हैं। अभी भी ये थोड़ा गाढ़ा है तो मैं इसमें आधा कप और डाल रही हूँ। टोटल मैंने एक कप इसमें पानी ऐड किया है और ये देखिए अब ये पतला हो गया है। इतना आपने इसको पतला रखना है। मैं आपको कंसिस्टेंसी दिखाती हूँ, देखिए इस तरीके का। तो चलिए अब हम इसमें हरी चटनी मिलाते हैं। तो हमने जो हरी चटनी मिलाई थी वो मैंने सारी ऐड नहीं करी है, देखिए थोड़ी सी मैंने इसमें छोड़ दी है। बस इसमें लाइट ग्रीन कलर आने तक आपने इतना चटनी मिला लेनी है कि इसमें लाइट ग्रीन कलर आ जाए। ये देखिए, अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिएगा। और अब इसमें हम थोड़ा सा नमक भी ऐड कर देंगे। तो यहाँ एक चौथाई चम्मच के करीब मैं नमक डाल रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखिएगा। तो दही हमारा तैयार है। चलिए अब हम बेसन रेडी कर लेते हैं फुल्की बनाने के लिए। तो देखिए आप बेसन जो है वो फूल गया है। देखिए दस मिनट मैंने इसे रखा तो, तो फूल गया। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी और डाल रही हूँ। जो एक टेबल स्पून बचा था उसमें से मैंने आधा चम्मच डाला है बस, और ज़्यादा नहीं यूज़ होगा इसमें पानी। और इसको अच्छे से अब आपने फेंटना है। इसे आपने इतने अच्छे से फेंटना है कि बेसन आपका फूल जाए। आप चाहें तो हाथों से भी फेंट सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको पाँच मिनट और एक्स्ट्रा फेंटना पड़ेगा। यहाँ पाँच मिनट हुए हैं, आप देख सकते हैं बिल्कुल फ्लफ़ी हो गया है, जिसकी वजह से हमारी दही फुल्कियाँ बिल्कुल परफेक्ट बनेंगी। तो अब यहाँ पर मैंने पानी लिया है, इसमें एक चम्मच नमक डाला है और इसके साथ तीन चुटकी हींग डाली है। हींग और नमक का पानी पहले हम बनाकर तैयार कर लेंगे, इसे मिक्स कर लेंगे। चलिए अब हम फुल्कियाँ बनाना स्टार्ट करते हैं। उसके लिए आपने फुल्कियाँ बनाने से जस्ट पहले ही इसमें सोडा मिलाना है। यहाँ पर देखिए मैंने दो चुटकी भर का सोडा लिया है बस, और इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। एक मिनट के लिए आप वापस से इसे मिक्स कीजिएगा। ये स्टेप आपने फुल्की फ्राई करने से पहले करना है। और ध्यान रखिएगा तेल को भी पहले ही गर्म कर कर रख लीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ पर सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ, इसमें और ज़्यादा टेस्टी बनती है। मैंने इसे पहले ही गर्म कर कर रख लिया था, उसके बाद इसमें सोडा मिलाया था। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा देखिए इस तरीके से हाथ से बैटर लेंगे और तेल में, गर्म तेल में डालते जाएंगे। या अब आपने फटाफट से इसमें फुल्कियाँ डालनी है। अगर आपको हाथ से प्रैक्टिस नहीं है तो आप चम्मच का यूज़ कर सकते हैं, चम्मच से डाल दीजिएगा, लेकिन आपने फटाफट इसमें डालनी है क्योंकि फुल्कियाँ जो हैं वो जल्दी जल जाती हैं। यहाँ आप देख सकते हैं तेल में डालते ही ये किस तरीके से तेल में तैर रही हैं, यानी ये बहुत लाइट वेट हैं क्योंकि हमने बेसन को बहुत अच्छे से फेंटा था। इसमें छेद भी होने लग गए हैं, तो ये दही को बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब करेगी और बिल्कुल सॉफ्ट बनेंगी। अब मैं यहाँ पर नाइफ़ का यूज़ कर रही हूँ इसे टर्न करने के लिए। अब दोनों साइड कलर आने तक, लाइट ब्राउन कलर आने तक हमें इन्हें फ्राई कर लेना है। नाइफ़ से ये फटाफट से टर्न हो जाती हैं। मैंने इनका साइज़ छोटा ही रखा है, आप इससे बड़ा भी साइज़ रख सकते हैं, लेकिन ये अभी और फूलेंगी जब हम पानी में डालेंगे, उसके बाद जब हम दही में डालेंगे तो ये और फूलेंगी, इसलिए इसका साइज़ जो है आप छोटा ही रखिएगा, इस साइज़ का ही। अब यहाँ पर देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है, फुल्कियाँ हमारी फ्राई हो गई हैं, फर्स्ट बैच हमारा हो गया है। अब मैं इसे डायरेक्ट पानी में डाल दूँगी इसे निकालते ही, और इसे पानी में हम ऐसे ही पड़े रहने देंगे जब तक दूसरा बैच फ्राई कर लेंगे और उसे भी पानी में डाल देंगे। अब मैं पाँच दस मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ दूँगी ताकि ये और ज़्यादा फूल जाए, उसके बाद इसे हम दही में मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर दस मिनट हो गए हैं मुझे इसे पड़े हुए। अब मैं इसका पानी निचोड़ दूँगी। ये देखिए इस तरीके से आपने इसका पानी निचोड़ना है। ये बिल्कुल सॉफ्ट है, ये देखिए बिल्कुल नरम फूली फूली हमारी ये फुल्कियाँ बनी हैं। ऐसे ही हम सारी फुल्कियों का पानी निचोड़ लेंगे और इसे एक साइड रख लेंगे। उसके बाद इसे हम दही में मिक्स करेंगे।
अब मैं आपको एक फुल्की अंदर से दिखाती हूँ। देखिए, बिल्कुल इसमें जाली आई है, नरम है और अंदर से इसमें कोई गुठली वगैरह नहीं बनी है। ये देखिए। अब हम इन फुल्कियों को दही में मिक्स कर देंगे। आप देख सकते हैं अभी से ये कितनी टेस्टी लग रही हैं। अब इन दही फुल्कियों को और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए इसमें हम तड़का लगाएंगे। तो अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है। अब यहाँ पर मैंने तेल गरम कर लिया है। ये तीन चम्मच तेल लिया है, सरसों का तेल ही मैं यूज़ कर रही हूँ। इसमें सबसे पहले हम ज़ीरा डालेंगे, आधा चम्मच। इसके साथ तीन सूखी लाल मिर्च हैं और दो टहनी मैंने कड़ी पत्ते की ली हैं, इन्हें भी डाल देंगे। और मिर्चों को कलर आने तक, मिर्चों का कलर चेंज हो जाने तक इसे फ्राई कर लेंगे हल्का सा बस। तेल काफ़ी गर्म है, गैस मैंने ऑफ़ कर दी है, इसी तेल में ही हो जाएंगी। और बस अब इसे हम डाल देंगे अपनी दही फुल्की में। जब आप इन्हें दही में डाल लें तो आधे घंटे के लिए इन्हें आप दही में ऐसे ही पड़े रहने दीजिएगा ताकि ये दही को एब्जॉर्ब कर लें और इनका साइज़ भी आप देखेंगे बढ़ जाएगा। तो आधे घंटे के लिए मैं इसे ऐसे ही छोड़ दूँगी, उसके बाद मैं आपको इसे सर्व कर कर दिखाती हूँ। तो यहाँ पर दही फुल्कियाँ जो हमारी रेडी हैं, इसे मैंने गार्निश किया है हरे धनिए के साथ। इसे आप बनाकर देखिए, सभी को बेहद पसंद आएगी ये रेसिपी। सब लोग आपकी तारीफ़ें करेंगे और पूछेंगे आपने ये कैसे बनाई। कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।